नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Sameer Pathshala में। दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं PB Shelley की Biography. इस वीडियो में हम PB Shelley की Biography को बहुत ही अच्छे से समझेंगे। दोस्तों PB Shelley का जन्म सत्रह सौ बयानवे में हुआ था और इनकी डेथ जो हुई थी वो अठारह सौ बाईस में हुई थी। ये एक रोमांटिक पोएट हैं दोस्तों। रोमांटिक एज स्टार्ट होने के छह साल पहले इनका जन्म हुआ था। रोमांटिक एज कब स्टार्ट हुई थी दोस्तों? सत्रह सौ अट्ठानवे में रोमांटिक एज स्टार्ट हुई थी और इनका जन्म हुआ था सत्रह सौ बयानवे में। तो दोस्तों तकरीबन छह साल पहले इनका जन्म हुआ रोमांटिक एज स्टार्ट होने से, और रोमांटिक एज खत्म होने से पहले ही इनकी डेथ हो गई। इन्होंने अपने थर्टी इयर्स भी दोस्तों लाइफ में कंप्लीट नहीं किए थे और इनकी मृत्यु हो गई। तो दोस्तों हर एक चीज को मैं आपको इस वीडियो में अच्छे से समझाऊंगा, वीडियो के लास्ट तक बने रहें। दोस्तों शुरू करने से पहले मेरे पास आप लोगों के लिए एक न्यूज़ है। जो लोग इंग्लिश से TGT, PGT या फिर LT ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं तो Literature और रेन एंड मार्टिन का बैच हमारे पास चल रहा है। जिन लोगों को Literature के नोट्स चाहिए वो TGT, PGT और LT ग्रेड के Literature के नोट्स हमारे पास आपको मिल जाएंगे। जिन लोगों को सिर्फ रेन एंड मार्टिन पढ़नी है उन लोगों को रेन एंड मार्टिन का बैच मिल जाएगा। जिन लोगों को सिर्फ ग्रामर के नोट्स चाहिए उनको ग्रामर के नोट्स मिल जाएंगे। आप हमें इन इस नंबर पे कॉल और व्हाट्सएप कर सकते हैं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए so that you can get all the latest video notifications. शुरू करते हैं दोस्तों आज की हमारी वीडियो। दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं PB Shelley जो थे वो एक रोमांटिक पोएट थे। रोमांटिक एज से वो बिलोंग करते थे दोस्तों। और ये कि कौन सी सेंचुरी से बिलोंग करते थे? नाइनटीन्थ सेंचुरी से बिलोंग करते थे। दोस्तों कभी-कभी हम किसी राइटर को पढ़ने लगते हैं लेकिन हम इस चीज पे ध्यान नहीं देते कि वो किस एज से बिलोंग करते थे या किस सेंचुरी से बिलोंग करते थे। तो ये चीजें भी हमें जानना बहुत जरूरी होता है। तो PB Shelley जो बिलोंग करते थे वो नाइनटीन सेंचुरी से बिलोंग करते थे। ये जाने जाते थे अपनी लिरिक्स के लिए, क्लासिकल पोएम्स के लिए, वर्स ड्रामास के लिए जाने जाते थे और अपनी रेवोल्यूशनरी स्पिरिट के लिए भी दोस्तों ये जाने जाते थे। अब दोस्तों बात करते हैं इनके फ्रेंड्स या फिर कंटेम्प्रेरी राइटर्स की कि वो कौन-कौन थे। तो इनके साथ जो थे दोस्तों जो लिखा करते थे या फिर इनके फ्रेंड भी हम इन्हें कह सकते हैं, Lord Byron, John Keats, Leigh Hunt, Thomas Love Peacock और उनकी वाइफ मैरी शैली। जो मैरी शैली थी इनकी वाइफ, ये दोस्तों इनकी सेकंड वाइफ थी। सेकंड वाइफ है इनकी मैरी शैली। ये भी एक राइटर हैं, इनके कुछ वर्क जो हैं कोलाबोरेशन में भी आए हैं।
PB Shelley का जन्म दोस्तों कब हुआ था? PB Shelley का जन्म 4 अगस्त सत्रह सौ बयानवे को हुआ था। फील्ड प्लेस में हुआ था इनका जन्म और इस इनके डिस्ट्रिक्ट का नाम था होर्शम, जो कहां पर था? वेस्ट ससेक्स में था। दोस्तों इनके पिता का नाम जो था, इनके पिता का नाम सर टिमोथी शैली था। दोस्तों ये जो थे एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे। इनकी मदर का नाम दोस्तों एलिजाबेथ पिलफोर्ड था। ये एक बहुत ही अच्छी फैमिली से, मतलब कि जिस जो जमींदार फैमिली से जमींदार फैमिली से ये बिलोंग करती थी। तो जो PB Shelley का बैकग्राउंड था वो दोस्तों स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड से ये बिलोंग करते थे। अब इनके फादर का नाम क्या है दोस्तों? सर टिमोथी शैले, और इनकी माता का नाम एलिजाबेथ पिलफोर्ड। अब इन दोनों के कितने बच्चे थे दोस्तों? इन दोनों के सिक्स चिल्ड्रन थे, यानी कि छह बच्चे थे, जिसमें से दो भाई थे और चार बहनें थी। PB Shelley का सिर्फ एक और भाई था जिसका नाम था जॉन शैले। ठीक है, आपको ये याद रखना है कि सर टिमोथी शैले के कितने बच्चे थे दोस्तों? छह बच्चे थे। शैले ने अपनी स्टार्टिंग एजुकेशन जो है दोस्तों वो अपने घर पे ही स्टार्ट की थी। इनकी एजुकेशन जो है घर पे स्टार्ट की थी। बाद में अट्ठारह सौ दो में, यानी तकरीबन जब ये दस साल के थे, तब इनकी एजुकेशन एक और श्यान हाउस एकेडमी के अंदर चालू हुई थी। अट्ठारह सौ चार में दोस्तों इन्होंने इटॉन कॉलेज को ज्वाइन किया, जहां पर इनके क्लासमेट जो थे इनको बहुत ही ज्यादा बुली किया करते थे और उनको एक निक नेम से भी जाना जाने लगा था इटॉन कॉलेज के अंदर। वो निक नेम था मैड शैली। अब इनके जो क्लासमेट थे या जो लोग थे उनको क्यों छेड़ा करते थे? जो कि सीनियर बंदे होते हैं अपने जूनियर से जो वो चापलूसी कराते हैं, कुछ काम कराते हैं, तो शैली जो थे उस उन काम को ये करना नहीं चाहते थे, उन काम को ये डायरेक्ट मना कर देते थे। इस तरह के काम ये बिल्कुल भी नहीं करना चाहते थे। तो इसीलिए दोस्तों इन्हें वहां पे एक निकनेम से भी जानने लगे, मैड शैले के नाम से। 10 अप्रैल अठारह सौ दस को दोस्तों इन्होंने अपना स्कूल जो है पास आउट कर लिया और इन्होंने एक यूनिवर्सिटी कॉलेज में एडमिशन ले लिया। दोस्तों माना जाता है जब ये अपने कॉलेज में जाते थे वहां पर बिल्कुल भी कोई क्लास को अटेंड नहीं करते थे, सिर्फ एक ही लेक्चर को अटेंड करते थे। लेकिन ये अपने घर पर आकर बहुत ही ज्यादा स्टडी करते थे, ये बहुत ज्यादा मेहनत मेहनती थे। अठारह सौ दस में दोस्तों शैले ने एक गोथिक नोवेल को पब्लिश कराया जिसका नाम था जेस्ट्रोजी। माना जाता है दोस्तों इसको शैले ने अठारह सौ चार में जब ये इटोन कॉलेज में स्टडी करते थे तभी वहां पर इन्होंने लिख लिया था, लेकिन इसको पब्लिश नहीं कराया था। तो पब्लिश कब कराया था इन्होंने? अठारह सौ दस में शैले ने इसे पब्लिश कराया था।
फिर दोस्तों 1811 में इन्होंने एक और नोवेल पब्लिश कराया जिसका नाम था सेंट अरवन और द रोजी क्रूशियन। ये एक और नोवेल था, ये भी दोस्तों एक गोथिक नोवेल है जिसे PB Shelley ने 1811 में पब्लिश कराया था। इसके अलावा दोस्तों 1811 में एक चीज और हुई, इन्होंने एक पंपलेट लिखा अपने दोस्त के साथ मिलकर जिसका नाम था थॉमस जेफरसन होग। उस पंपलेट का नाम था दोस्तों द नेसेसिटी ऑफ एथिज्म। ये पंपलेट इन्होंने मिलकर लिखा था थॉमस होग के साथ। जब इनसे पूछा गया कि ये पंपलेट किसने लिखा है, ये किसने पूछा था दोस्तों, इन डीन ने पूछा था। उसका नाम क्या था दोस्तों, जॉर्ज रोले उसका नाम था। उसने पूछा कि ये पंपलेट किसने लिखा है, तो शैले और इनके दोस्त ने नाम लेने से मना कर दिया था कि ये पंपलेट जो है हमने नहीं लिखा था। तो दोस्तों ये 1811 में 25 मार्च 1811 में दोस्तों इन्हें जो है उस कॉलेज में निकाल दिया गया। उस कॉलेज से कब निकाला गया, 1811 में इन्हें कॉलेज से निकाल दिया गया था। दोस्तों 1811 में एक चीज इन्होंने और की, जब ये 19 साल के थे मात्र, तो ये एक लड़की के साथ भाग गए थे स्कॉटलैंड। वो लड़की 16 साल की थी और उसका नाम हैरियट वेस्टब्रुक था। बाद में ये दोस्तों इनकी पहली वाइफ भी बनी, आगे चल के इन्होंने इससे शादी कर ली थी। तो ये इनकी पहली वाइफ है जिसके साथ ये स्कॉटलैंड भाग गए थे। 1813 में दोस्तों इनका सबसे पहला और लॉन्ग वर्क आया। ये एक फिलोसफिकल पोएम है जिसका नाम है क्यून मैप। क्यून मैप जो लिखी थी PB Shelley ने दोस्तों 9 कैंटोस में लिखी थी। 1814 में दोस्तों एक पॉलिटिकल फिलोसफर जिसका नाम था विलियम गोडविन, ये उसके घर पर गए। उसके घर पर जाने के बाद वो मिले मैरी गोडविन से, जो विलियम गोडविन की 16 साल की एक लड़की थी जिन्हें प्यार हो गया था PB Shelley के साथ। PB Shelley जब इनके घर पे जाने लगे थे तो PB Shelley इनकी बेटी के साथ ही दोस्तों प्यार के चक्कर में पड़ गए थे। अब दोस्तों प्यार तो इन्हें हो गया। 1814 में ही PB Shelley मैरी गोडविन के साथ दोस्तों भाग गए। कहाँ भाग गए? यूरोप भाग गए। और गोडविन की सिस्टर ने इन्हें बहुत हेल्प किया था। जब ये यूरोप चले गए थे तो दोस्तों इन्होंने वहां पर 6 वीक स्पेंड किए, मतलब 6 हफ्ते इन्होंने स्पेंड किए। तो मैरी शैले ने दोस्तों एक वर्क भी लिखा है द हिस्ट्री ऑफ 6 वीक्स। तो उसमें क्या मेंशन किया है मैरी शैले ने कि इन 6 हफ्तों के अंदर इन्होंने यूरोप के किस किस जगह को विजिट किया था, तो हिस्ट्री पूरी बताई है इन्होंने उस वर्क के अंदर। वो एक कोलैबोरेशन वर्क है जो PB Shelley के साथ लिखा था मैरी गॉडविन ने।
1816 में जो दोस्तों PB Shelley की फर्स्ट वाइफ है जिसका नाम हैरियट वेस्टब्रुक है, उसकी बॉडी को रिकवर किया गया था दोस्तों, निकाला गया था एक तालाब से, सरपेंटाइन लेक से निकाला गया था। उनकी बॉडी हम उन्हें डूबी हुई मिली थी। उस टाइम पे दोस्तों हैरियट वेस्टब्रुक थी प्रेग्नेंट। 30 दिसंबर 1816 को इन्होंने अपनी दूसरी शादी की मैरी गोडविन के साथ। दोस्तों इनकी जो वाइफ थी, पहली वाइफ जो थी हैरियट वेस्टब्रुक, वो डूबने की वजह से मर गई थी। दिसंबर महीने में ही इसकी डेथ हुई थी और उसके करीब तीन हफ्ते बाद PB Shelley ने अपनी दूसरी शादी कर ली मैरी गोडविन के साथ। वो शादी कब की थी? 30 दिसंबर 1816 को इन्होंने अपनी दूसरी शादी कर ली थी। अब दोस्तों इन्होंने 1816 को इनका एक बहुत ही फेमस वर्क आया जिसका नाम है अलास्टर, जिसका जो अनदर टाइटल है दोस्तों स्पिरिट ऑफ सॉलिट्यूड है। ये एक स्पिरिचुअल ऑटोबायोग्राफी है PB Shelley के द्वारा लिखी गई। दोस्तों ये पहला ऐसा वर्क था जो PB Shelley ने बहुत ज़्यादा लंबा लिखा था और इसको 720 लाइन में PB Shelley ने लिखा था। और साथ ही ये एक ऐसा वर्क भी था दोस्तों जिसे PB Shelley ने कोई भी टाइटल नहीं दिया था। तो इनके साथ के जो कंटेम्प्रेरी राइटर थे जिनका नाम था थॉमस लव पिकॉक, ये इनके फ्रेंड भी थे, तो इन्होंने एक टाइटल सजेस्ट किया जिसका नाम है दोस्तों अलास्टर। ये वर्ड जो है रोमन माइथोलॉजी से बिलोंग करता है, जिसका मतलब है दोस्तों इविल जीनियस। PB Shelley ने अलास्टर को लिखते समय विलियम वर्ड्सवर्थ के वर्क से दोस्तों कुछ लाइंस उठाई हैं। वो विलियम वर्ड्सवर्थ के कौन-कौन से वर्क हैं? ओड, जो एक तो ओड है दोस्तों इंटीमेशंस ऑफ इमोर्टलिटी, ये लाइन दोस्तों ली गई है PB Shelley के अलास्टर वर्क में, कहाँ से? इंटीमेशंस ऑफ इमोर्टलिटी से। और दूसरा वर्क जो है वो है वर्ड्सवर्थ के द्वारा लिखा गया द एक्सकर्शन, उससे ये वाली लाइन ली गई है जो PB Shelley ने अपने वर्क अलास्टर में इंक्लूड की है। नेक्स्ट है दोस्तों the revolt of Islam is a poem in 12 cantos. PB Shelley ने एक और वर्क लिखा जिसका नाम था रिवोल्ट ऑफ इस्लाम। इसको PB Shelley ने 12 कैंटोस में लिखा। इसको लिखा था दोस्तों 1817 में और पब्लिश कराया था 1818 में। इसको PB Shelley ने स्पेंसरियन स्टेंजा में लिखा था। स्पेंसरियन स्टेंजा जो होता है दोस्तों 9 लाइन का एक स्टेंजा होता है, उसमें 9 लाइंस होती हैं। उसको दोस्तों हम जानते हैं एडमंड स्पेंसर के नाम पर। एडमंड स्पेंसर ने उसको इन्वेंट किया था।
दूसरी चीज़ दोस्तों, इसके ओरिजिनल टाइटल की यदि मैं बात करूं तो लेओन एंड सिथना इसका ओरिजिनल टाइटल है। दोस्तों ये देखिए, इसका ये जो ओरिजिनल टाइटल का नाम है वो ये है, या फिर इसको हम the revolution of golden city of the golden city के नाम से जानते हैं, a vision of the nineteenth century. ये, ये दोस्तों सारी इंफॉर्मेशन मैंने आपको रिवोल्ट ऑफ इस्लाम की दी है।
दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूं, यदि आप TGT, PGT या फिर LT ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं और आपको किसी चीज़ पर मेरे वीडियोस चाहिए तो आप उस टॉपिक का नाम लिखकर मेरे नाम डाल दीजिए। जैसे कि आपको ओथेलो का कुछ चाहिए, ओथेलो जो एक प्ले है शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया, उस पर आप डाल दीजिए ओथेलो बाय समीर, तो आपको मेरी वीडियो सबसे पहले निकल के आ जाएगी। Sameer Pathshala डाल दीजिए या फिर समीर डाल दीजिए यूट्यूब पर ओथेलो बाय समीर। तो इसी तरह से आप जो है टॉपिक का नाम डालिए और मेरा नाम आगे डाल दीजिए Sameer Pathshala, राइट। तो आपको सबसे पहले मेरी वीडियो निकल के आ जाएगी। तो सारी वीडियोस मैं आपको धीरे धीरे देता रहूंगा और जो भी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए आप उसे यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं। अगला वर्क है दोस्तों PB Shelley के द्वारा लिखा गया द सेंसी। सेंसी जो है दोस्तों PB Shelley के द्वारा लिखी गई एक ट्रेजेडी है जिसे PB Shelley ने फाइव एक्ट्स में लिखा था। और इसको कब लिखा था दोस्तों? 1819 में PB Shelley ने लिखा था। ये एक वर्स ड्रामा है, कहीं कहीं हमें और दोनों चीजें नहीं देखने के लिए मिलती, एक चीज देखने के लिए मिलती है। जैसे कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, राइट, उसमें क्या मिलता है आपको, एक चीज ही देखने को मिलती है, या तो वर्स ड्रामा या फिर ये ट्रेजेडी। ये ट्रेजेडी है PB Shelley के द्वारा लिखी गई। इसको दोस्तों द सेंसी को PB Shelley ने ब्लैंक वर्स में लिखा था। अगर मैं इसके डेडिकेशन की बात करूं तो ली हंट को ये डेडिकेट थी और ये शैले के द्वारा लिखी गई लास्ट लॉन्ग पोएम थी। नेक्स्ट वर्क है दोस्तों इनका ओड टू द वेस्टमेंट। दोस्तों ये जो है एक ओड है PB Shelley के द्वारा लिखा गया। ये किस तरह का ओड है दोस्तों? इर्रेगुलर ओड है। इसमें जो स्टैंजास हैं वो वैसे तो थ्री लाइन का स्टैंजा है इसमें, लेकिन ये इर्रेगुलर ओड में आता है। इसको PB Shelley ने जो पब्लिश कराया था वो कराया था 1820 में। और ये किस में लिखा हुआ है दोस्तों? टर्जा रीमा में। ये किस तरह का स्टैंजा होता है दोस्तों? थ्री लाइन का स्टैंजा होता है। इसमें इसमें जो मीटर का इस्तेमाल हुआ है दोस्तों वो है आयाम्बिक पेंटामीटर। अब बात करते हैं दोस्तों अगले वर्क की। एक वर्क है इनके द्वारा लिखा गया जिसका नाम है प्रोमीथियस अनबाउंड। ये एक दोस्तों लिरिकल ड्रामा है जिसे PB Shelley ने फोर एक्ट में लिखा है। दोस्तों इसको पब्लिश जब कराया था इन्होंने 1820 में कराया था। ये एक क्लोजेट ड्रामा है। क्लोसेट ड्रामा दोस्तों क्या होता है? क्लोसेट ड्रामा वो होता है जिसे परफॉर्म नहीं किया जाता, जो सिर्फ पढ़ने के लिए लिखा जाता है, उसे हम दोस्तों क्लोसेट ड्रामा कहते हैं। नेक्स्ट वर्क है दोस्तों इनके द्वारा लिखा गया ए डिफेंस ऑफ पोएट्री। ये एक एसे है जिसे शैले ने लिखा है। कब लिखा था दोस्तों इसको? 1821 में शैले ने लिखा था, लेकिन ये जो पब्लिश हुआ था इनकी डेथ के बाद हुआ था 1840 में। और दोस्तों ये एक थॉमस लव पिकॉक के द्वारा लिखा गया एक वर्क था जिसका नाम था the four ages of poetry. उसके रिप्लाई में ये वर्क लिखा गया था PB Shelley के द्वारा। क्यों?
क्योंकि थॉमस लव पिकॉक कहते थे जो राइटर लोग हैं, जो पोएट लोग हैं, जो लिटरेचर के वर्क लिखते हैं, वो कहते हैं कि वो जो लोग हैं अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, उनको सा-, ये सारी चीज छोड़ के कुछ और करना चाहिए। तो ये टाइटल दोस्तों यही सजेस्ट करता है डिफेंस ऑफ पोएट्री। जो PB Shelley हैं उन्होंने, अ, पोएट्री को, लिटरेचर को डिफेंस किया है, राइट। नेक्स्ट वर्क है दोस्तों एक इनका बहुत ही फेमस वर्क लिखा गया जिसका नाम है एडोनिस। एडोनिस जो है दोस्तों एक एलेजी है जो जॉन कीट्स की डेथ पर, अ, PB Shelley ने लिखी थी। ये एक दोस्तों पास्टरल एलेजी है जो लिखी गई थी जॉन कीट्स की डेथ पर। इस पोएम के अंदर, इस एलेजी के अंदर दोस्तों 495 लाइंस हैं, चार सौ पचानवे लाइंस हैं, जिसमें इन्होंने 9 लाइन के स्टैंजा का इस्तेमाल किया है। और इसमें कितने स्टैंजाज हैं दोस्तों, 55 स्टैंजा इसमें हैं। दोस्तों जब इन्होंने एडोनिस को लिखा था PB Shelley ने, तो एक बहुत ही अच्छी लाइन बोली थी दोस्तों, I have dipped my pen in consuming fire for his destroyers. ये दोस्तों PB Shelley ने कहा है। ये जहां पर हिज वर्ड है ये आया है दोस्तों जॉन कीट्स के लिए ये वर्ड आया है। तो उन्होंने कहा है कि मैंने अपना पेन उठाया है जो अब आग उगलेगा उन लोगों के लिए जिसने कीट्स की रेपुटेशन को खराब किया है। आगे अगर हम इसे पढ़ते हैं, Shelley is talking about the Quarterly Review and Blackwood magazine. तो दोस्तों जो शैले ने ये कहा, कही थी line I have dipped my pen in consuming fire for his destroyers, वो किसके लिए कही थी? The Quarterly Review and Blackwood magazine के लिए, जिसने कीट्स की रेपुटेशन को खराब किया था। तो दोस्तों एडोनिस जो है एक पास्टरल एलेजी है जो PB Shelley ने जॉन कीट्स की डेथ के बाद लिखी थी और उसमें 9 लाइन के स्टेंजा का इस्तेमाल हुआ था। और ये line I have dipped my pen in consuming fire for his destroyers, ये PB Shelley ने किसके लिए कही थी? The Quarterly Review and Blackwood magazine के लिए। नेक्स्ट वर्क है दोस्तों द ट्रम्प ऑफ लाइफ। ये एक वर्क है दोस्तों द ट्रम्प ऑफ लाइफ, यहां से लेके यहां तक ये वर्क का नाम है। ये एक वर्क है जो PB Shelley का अनफिनिश्ड वर्क है दोस्तों। इसको PB Shelley ने टर्जर रीमा में ही लिखा था। अगेन ये 3 लाइन का एक स्टैंजा होता है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं PB Shelley की डेथ की। PB Shelley कब मरे थे? दोस्तों PB Shelley की जो डेथ हुई थी वो 8 जुलाई 1822 को हुई थी। अब दोस्तों PB Shelley जो मरे थे उनको समुद्र से निकाला गया था, उनकी डेथ जो हुई थी वो समुद्र में डूबने की वजह से हुई थी। उनकी बॉडी को कई दिन बाद रिकवर किया गया था। कहाँ से? समुद्र से। जब उनकी बॉडी रिकवर की गई थी तो दोस्तों उनकी बॉडी जो थी वो इनकम्प्लीट थी, मतलब उनका पूरा शरीर जो है वो नहीं मिला था, जैसे कि उनका सर नहीं मिला था, उनके शायद हाथ पांव भी नहीं मिले थे।
लेकिन उनको जो पहचान की गई थी तो किस चीज से करी गई थी दोस्तों? उनके कपड़ों से की गई थी। और उनके कपड़ों में कीट्स का एक वर्क लामिया भी मिला था, जिससे कंफर्म होता था कि ये PB Shelley की ही बॉडी है। दोस्तों जब उनका अंतिम संस्कार किया गया था तो वहां पर कौन-कौन लोग थे? हंट और बायरन, ये दोनों भी वहां पर मौजूद थे जब PB Shelley का अंतिम संस्कार किया गया था। दोस्तों PB Shelley को जलाया गया था, लेकिन जलाने से पहले PB Shelley का हार्ट जो है दोस्तों निकाल लिया गया था, दिल जो है उसका निकाल लिया गया था, उसका दिल जो निकाल के दे दिया गया था उसकी सेकंड वाइफ मैरी शैले को। मैरी शैले की डेथ, डेथ के बाद दोस्तों उस हार्ट को सेंट पीटर्स चर्च में दोस्तों दफना दिया गया था। PB Shelley की जो वाइफ थी मैरी शैले, उसकी डेथ के बाद। अब उस पे दोस्तों उसका एपिटाफ जो था, जो उनकी कब्र पे लाइनें थी, वो ये तीन लाइनें थी, जो कहाँ से ली गई हैं दोस्तों? शेक्सपियर का एक प्ले है The Tempest, उसका ये एक एरियल सॉन्ग है उस, उस प्ले का। तो ये जो इनका एपिटाफ है वो कहाँ से लिया गया है दोस्तों? वो The Tempest लिया गया है, शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया जो प्ले है। आई होप दोस्तों आपको PB Shelley के वर्क एंड Biography अच्छे से समझ में आई होगी। अब मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद।